प्रेके बाद आपका बहुत स्वागत है एक बड़ी बात ये भी है कि बजट पेश करने के बाद अरुन जेटली मीडिया के सामने आए हैं वहां पे बहुत नपातुला बोला है उन्होंने कहा है कि पीछे की जो चुनौत पीछे जो स्थिती रही है उसने हमारे सामने पेले हमें अपनी गाड़ी को समतल पे लाना है उसके बाद फिर हम फर्राटा भरने के बारे में सोचेंगे इस तर्क के साथ हम अरुन जेटली को कितना माफ कर सकते हैं उनको कितना कटगरे में खड़ा कर सकते हैं उमेश जोशी जी इसा है कि सीधे तोर पर अतावक जब आप बजट देख रहे थे तब भी और कुछ घंटे अध्यन करने के बाद भी हमें कहीं से भी बजट ऐसा नहीं लगा जिसमें हम यह कैसा कि कोई विजन दिखाई दे रहा है और सरकार कोई रोड मैप देना चाहती है अर्थ विवस्था को दुरुस्त करने की कुशिश की गई है ऐसा कुछ नहीं है परंपरागत बजट है गिसा पिटा जिस पहले ढर्रे पर जिस तरह से बजट आते थे ठीक उसी तरह का बजट ही है उसमें चिंटा जो होनी होता है कि इतना पैसा आएगा फला फला मद से इतना पैसा करें के अर्थ शास्त्री सर यहां पर यह तरक दे रहें कि सर्फ सात महिनों के लिए यह बजट है तो एक तरीके से उनके लिए अंतरीम बजट है अभी सब कुछ बहुत सीधा रखें आने वाले समय में जब अगल बजट माना जाएगा मोधी सरकार का और पहले बजट में ही अगर आपका विजन दिखाई नहीं दे रहा है कोई एक सपष्ट दिशा निर्देश नहीं दिखाई दे रहे हैं एक कोई ऐसी जमीन नहीं दिखाई दे रही है जिस पर आप अर्थ व्यवस्ता की मजबूत कि बिटर पिल्स देनी पड़ेंगी बिटर पिल्स देने से कौन रोक रहा था आपको कोई नहीं रोक रहा था लोग स्वागत करने को तयार थे लेकिन कोई एक ऐसा तो बजट होता जिसमें ये लगता कि कॉंग्रेस के पिछले 10 साल के बजट से हट कर हैं ऐसा लग रहा है क कॉंग्रेस ने 11 साल भी बजट पेश कर दिया कॉंग्रेस सयार करके गई थी उसी बजट को अरुन जेटली ने सदसद में पेश कर दिया ऐसा लग रहा है पंकट जी सवाल ये है कि जिस दावे के साथ भारतुय जौनता पार्टी स्वरकार बनाने में काम्याब हो गई उसस सिर्फ एक जोका कहें भारतुय जौनता पार्टी ने जमीन पे काम नहीं किया नरेंद्र मोदी जो बार बार ये तरक दे रहे थे कि उन्होंने पूरे भारत का ब्रमन किया है उन्होंने स्थितियों को जानते तो बहुत सारे मद जोकी खाली रह गए हैं वहां पे आवंटन होता राशिए का आपके इस बजट में मैं इसके लिए यही करना चाहूंगा कि मोदी के इस बजट को देखने के बाद यहीं लगता है कि जैसे सब्ताव में आने के बाद आमाद्मी पार्टी ने किया था वादे किये थे, लोगों के उपर आरोप लगाये थे, तमाम गोसनाए की थी लेकिन जब काम करने का वक्ता है तो 39 दिनों में भाग गये उपके पास कोई प्लान नहीं था, कोई सोच नहीं थी हवा में बस लोगों के उपर आरोप लगा देते थे पितरी भी हवा हवाई चीज़े नहीं हैं यहां पर सहमें हुए से देख रहे हैं नरेंदर मुझी इन्हों ने जो पहले ही आते ही यह बोल दिया था कि कड़वी दवा का डोज देंगे जैसा कि उमेस जी ने बोला कि वो इनके बज़ट में नहीं दिखा रेल बज़ट पेस करने के पहले आप किराया बढ़ा देते हैं माल भाड़ा और यात्री किराया बढ़ा दोनों विरोध वियू सस्तर का नहीं होता है आपके पास एक मौका था दिखाने का कि हम ये करने जा रहे हैं मुझे भी कहीं से ये देखके नहीं लगा कि ये कॉंग्र अपने परिवरतन क्या किया आपने कहा था अच्छे दिन आएंगे कैसे आएंगे इस बजट से अच्छे दिन कैसे आएंगे मोदी का वो अलबजट है जो मोदी ने लोगों को सपना दिखाया था उससे इस पना पूरा नहीं होने वाले इस बजट में एक खास बाद जरूर देखने को मिली है कि पूरवत्तर राज्यों पर फोकस किया गया है उसमें पांच बिंदू ऐसे हैं जो खास तोर से जिनका जिक्र होना चाहिए कि मनिपूर में स्पोर्ट्स यूनिवर्चिटी बनाने के बात है रेल विकास के लिए सो कर और रुपए आबंटित किये गए हैं हाई वेज और इंडिस्ट्रियल डेवलप्मेंट पर खास ध्यान दिया जाएगा और अरुन प्रभार नाम का एक टीवी चैरल शुरू किया जाएगा और एम्स जैसे चार संस्थान खोले जाएंगे ये पांच बिंदू ऐसे हैं जिन और ये भी आप अच्छी तरह से जानते हैं कि कोई सरकार हो दो बजट पेश करती हैं एक बजट में दो बजट होते हैं एक इंडिया का बजट होता है एक भारत का बजट होता है और इसमें भी भारत का बजट दिखाई दे रहा है कि किसानों को फोकस करने की बात मतलब किस किसानों को तवजह दी गई है एस में, कृषिक छेत्र को प्रायवर्टी दी गई है, अब वो छार परसेंट जो ग्रोथ रेट हासिल करने का, जो इन्होंने लक्ष रक हासिल होगा नहीं होगा, ये दिगर बात Benedict के ये कोशिश और बजट कुछ नहीं होता सिर्फ एक दिखावाबार होता है आप ये देखिए कि आज तक पिछले 15 साल का अगर आप एनलिसिस करें तो किसी भी बजट के 66% से जादा वाइदे पूरे नहीं हो पाए है मैकसिमम 66% अचीव हुआ है जितना कहा गया है इस बजट को कितना अचीव कर पाएंगे ये देखने वाली बात है लेकिन कॉंग्रेस के जितने बजट है एक बार तो ऐसा भी हुआ है कि वो अचीवमेंट मातर 30-32% पर आकर के रुख गई है थोड़ी नई बातों पर हम और आगे चर्चा करते हैं जो यहाँ पर प्रस्तावों की बात हम देखते हैं क्या बजट में प्रस्तावों को लाना इतना वाजिब है या वहाँ पर अगर प्रस्ताव है तो उसके साथ राश्वी का आवंटन होगा नहीं होगा इसको क्लियर क करने से हिसाब किताब तो नहीं बनता है सर जैसा कि इसमें एक और हम एक्जामपल देख रहे हैं 20 लाग से अधिक आबादी वाले शेरों में मेट्रो चलेंगी कैसे चलेंगी क्या लेखा जोखा होगा कितना पैसा उस मद पे खर्च किया जाएगा इस बारे में कोई जादा ज चुरूती है सरकार के सामने वो पैसे की धन की चुरूती है और उसके लिए सरकार बार बार दो तीन बाते कहती रही है कि FDI आमन्तित करेंगे और FDI भी जैसे 26% का एक कैप था उसको हटा करके 49% किया है PPP को भी बढ़ावा देनी की बात है यह एंजियोज को भी इसमें इन करने की बात है बैंकों को भी अपने मतर और नमस स्टेटस दे करके उनको अपने तरीके से फैसले करने का दिकार दिया ए ताकि वो भी इंफ्रा स्टर्क्टर में वीजर करना होब हैं इन्वेस्ट करना चाहते हैं तो उनका भी कितने उसमें participate करेंगे, PCUs कितने participate करेंगे, NGUs कितने participate करेंगे ये सरकार की इमानदारी पे निर्भर करता है कि private sector उसमें भरूसा करता है या नहीं अब यहाँ पे सरकार कितनी इमानदार है, इस सवाल पे हम चर्चा करेंगे एक break के बाद